हेलो दोस्तों, वक्त आ चुका था तेरह सौ चौरानवे का। तुगलकों का पतन अपने चरम पे था। कोई भी शासक इतना योग्य नहीं था जो शासन व्यवस्था को स्थायित्व दे पाता, या यह भी कहा जा सकता है कि वो अपनी योग्यता को इसलिए भी साबित नहीं कर पा रहे थे क्योंकि अधिकारियों का समर्थन उन्हें नहीं मिल रहा था। दरबारी सरदार अपने वर्चस्व को लेके आपस में ही भिड़ रहे थे और हिंदुस्तानी मुस्लिम सरदारों, तुर्की और अफगानी सरदारों के बीच बहुत अधिक संघर्ष बढ़ चुका था। इसी बीच दोस्तों तेरह सौ चौरानवे में हुमायूं का छोटा भाई Nasiruddin Mahmud Shah Tughlaq यानी अलाउद्दीन सिकंदर शाह का छोटा भाई Nasiruddin Mahmud Shah Tughlaq दिल्ली की सत्ता संभालता है। उत्तराधिकार में उसको मिले विद्रोह, विवाद और संघर्षरत सरदार। नतीजा वही हुआ दोस्तों जो पूर्व की भांति हो रहा था कि नसीरुद्दीन महमूद शाह को भी अधिकारियों का कोई समर्थन नहीं मिला और सरदार सरदार अपने वर्चस्व को साबित करने में ही अपना वक्त जाया कर रहे थे। शासन की तरफ किसी का ध्यान नहीं था और सुल्तान भी इतने योग्य नहीं थे कि सरदारों को नकार के वो अपनी सल्तनत को संभाल पाते। धीरे धीरे तुगलक वंश के क्षेत्र विघटित होते जा रहे थे और दिल्ली से पालम तक ही एक विस्तृत सल्तनत सिमट कर रह गई थी। यानी फिरोज शाह तुगलक के समय पूरे भारत पर राज करने वाले तुगलक अब दिल्ली तक ही सीमित रह गए थे, दिल्ली के निकटवर्ती क्षेत्रों तक ही सीमित रह गए थे। और आज भी इसे एक लोकोक्ति या मुहावरे के तौर पे हम लोग देखते हैं दिल्ली से पालम के लिए। तो दोस्तों, क्षेत्र विघटित हो गए थे, सीमाएं बहुत करीब आ चुकी थी, सुल्तान किसी नाम मात्र का सुल्तान रह गया था और आसपास के क्षेत्रों में विद्रोह बढ़ चुके थे। यानी तुगलक वंश लगभग लगभग टूट चुका था और इसमें आग में घी का काम किया तैमूर के आक्रमण ने। तैमूर का आक्रमण भी हिंदुस्तान पे तुगलक वंश के एक अधिकारी द्वारा दिया गया धोखा ही था। दोस्तों, खिज्र खां तुगलक वंश का एक अधिकारी था जिसने तैमूर के साथ मिलके उसे आमंत्रित किया था कि वो हिंदुस्तान की विघटित होती व्यवस्था पे एक आघात करे और उसे समाप्त कर दे। और तैमूर ने तेरह सौ अट्ठानवे में हिंदुस्तान पे आक्रमण किया खिज्र खां के कहने पे और तुगलक वंश को लगभग लगभग उसने समाप्त कर दिया।
हालांकि तैमूर यहाँ से चला गया और दिल्ली का सुल्तान फिर से नसीरुद्दीन महमूद शाह तुगलक ही बना, लेकिन वो व्यवस्था को अब संभाल नहीं पा रहा था। 1412 में नसीरुद्दीन महमूद शाह की मृत्यु हो जाती है दोस्तों। एक तरीके से समाप्त हो जाता है तुगलक वंश, लेकिन अभी एक शासक और बाकी था जो कुछ दिनों तक तुगलक वंश को संभाले रखता है और फिर समाप्त होता है तुगलक वंश का पूरा इतिहास। तो दोस्तों, ये कहानी थी नसीरुद्दीन महमूद शाह तुगलक की और तुगलक वंश के पतन की। नेक्स्ट वीडियो में एक और शासक की कहानी जो तुगलक वंश से संबंधित है और उसके बाद बाद आ जाएगा सैयद वंश का इतिहास। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।